दोस्तो जी टीवी का मोस पॉपिलर सीरियल कुम कुम भागे तो आप सभी लोग जरूर देख रहे होंगे जो पिछले साथ सालों से दर्शकों पर प्रसारित हो रहा है और दर्शक इस शो को इतना पसंद कर रही है कि इसके करदारों को भी वो काफी पसंद कर रही है लेकिन जोस्तों कि आप जानते हैं जो काफी लबंसद criança कर रही हैं अभिनेत्री मेंसे कौन से अभिनेत्री है नम्बर वन पर अगर नहीं जानते दो क्योंकि आज एक्श्माद mm का कुवनी के आगिना जबाघ देगे लेकिन उससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना करदार बेहत खुबसूरती से परदे पर उतार कर इसलेस के दसवी कड़ी में अपना नाम शुमार कर आती है नमबर नाइन रूची स्वार्ण चलिए बात करें अभी नित्री रूची स्वार्ण के बारे में जो इस सीरियल में पूरप की दूसरी बीवी का करदार है और अप इसलेस के सातवी कड़ी में अभीनीत्री जॉन्वी सागवान का नाम शुमार है जो इस सीरियल में प्रग्य के दादी का करदार निभाती हुई नजर आई थी जिसके हर बार प्रग्या अपनी सूच बूस से बच जाया करती थी इन्होंने अपने नागेटिव करदार में इतना अच्छा प्रदर्शन की आज लोग इने काफी पसंद करती है इसलेंस के पाचवी कड़ी में अभिनेत्री रेहान अमनोत्र का नाम भी शुमार है जो इस सीरियल में आल्या का करदार निभाती हुई नजर आ रही है जी हाँ दोस्तों आप इस सीरियल को रिप्लेस कर दिया गया है पहले शुका से एंगेस करदार को निभा रही थी और अब रहान अमनोत्रा नमर चार पूचाप एनर्जी अब बात करें पूरा बेनर्जी के बारे में जो सीरियल में अभिशेक और पप्रग्या की बेटी रिया Verme का करदार निभाती हुई नजर आ रही है अब बात करें प्रग्या की छोटी बेटी फ्राच्छी का करदार निभाने वाली मुग्दा चापेकर के बारे में तो आपको मता दे कि इन दिन और ये अपनी निक्ती लिए अंदाश से लोगों को मशूर कर रही है अब बात करें अभिनेत्री लिना चुमाने के बारे में जो इस सीरियल में नेगेटिव याने की तनुश्री का करदार निभाती हुई नजर आ रही है और अभियों प्रग्या को हमेशा ही अलग करनी की नई-ने तकरीब सोचती है जी हाँ अभिनेत्री शुद्री ज़ाई ही है नबर वन पर क्योंकि इन्हों ने प्रग्या के करदार को बेहत खुब सूर्ती से नभाया था इसके साथ ही इन्हों ने सीरियल में एक मा प्रेमी का और एक पत्नी के गिर्दार को बारीकी से परदे पर उतार कर लाखुल लोगों का मरा रंचन भी किया दोस्तों आपके हिसाब से इन अभिनेत्रियों में से कौन सी अभिनेत्री है नमबर वान आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स पे कमेंट करकर जरूर बताए और साथ ही टीवी जगह से जुड़ी एस यो और मज़दार खबरों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले